सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel sonipat24 को। सबसे पहले लेटेस्ट खबरें देखने के लिए बेल आइकन को दबाइए। मेरठ पुलिस का ऑपरेशन लंगड़ा जारी है। कुछ ही घंटों में मेरठ पुलिस और बदमाशों के बीच तीसरी मुठभेड़ हुई है। मुठभेड़ में बाइक सवार बदमाश घायल हो गया है, जिसको पुलिस ने उपचार के लिए हॉस्पिटल में भर्ती करवा दिया और उससे जुड़े अन्य बदमाशों के बारे में पूछताछ की जा रही है। आपको बता दें कि मेरठ में अपराधों पर लगाम कसने के लिए पुलिस ने हर थाना इलाकों में चेकिंग पॉइंट बनाए हैं। मुंडाली थाना इलाके के समय पुर रोड पर बनाए चेकिंग पॉइंट पर फैंटम पर तैनात पुलिसकर्मी चेकिंग कर रहे थे, तभी सामने से आ रही बाइक सवार युवक को रोकने की कोशिश की तो वह बाइक वापस घुमाकर भाग लिया, जिस पर पुलिसकर्मियों को उस पर शक हुआ और उसका पीछा करना शुरू कर दिया। पुलिस को अपने पीछे आते देख बदमाश ने पुलिसकर्मियों पर फायर झोंक दिया। तभी सामने से अपनी टीम के साथ आ रहे एसओ मुंडाली ने बदमाशों की घेराबंदी की और आत्मरक्षा में जवाबी फायरिंग की, जिसमें बदमाश घायल हो गया। बदमाश की पहचान वर्सी उर्फ हीरो के रूप में हुई, जो मुंडाली इलाके का ही रहने वाला है। हीरो पर 2 दर्जन मुकदमे दर्ज हैं, जिनमें हीरो काफी समय से वांछित चल रहा था। हीरो को पकड़ने के बाद पुलिस ने राहत की सांस ली, क्योंकि हीरो आसपास के इलाकों में लूट भी करता था। हीरो के कब्जे से एक मोटरसाइकिल, एक तमंचा और कुछ कारतूस भी बरामद हुए हैं। मेरठ से मुकेश ठाकुर की रिपोर्ट।
देखिए, थाना क्षेत्र मुंडाली में और सभी ग्रामीण क्षेत्र के थानों में एक एक चेकिंग का पॉइंट बनाया गया है, जिसमें मुंडाली में समय पुर रोड को बनाया गया है। आज समय पुर रोड पर थाने की एक फैंटम जब चेकिंग कर रही थी तो एक मोटरसाइकिल पर बैठा हुए एक व्यक्ति आ रहा था। उसे जैसे ही रोकने का प्रयास किया गया, उसने तुरंत ही बाइक मोड़कर भागने का प्रयास किया। जब उसका पीछा किया गया तो उसने पुलिस वालों पर एक फायर भी झोंक दिया। वो जैसे ही रोड पर मुड़ते हुए जा रहा था तब सामने से एसओ मुंडाली ने भी आकर उसे घेरा और जवाबी कार्रवाई में जो अपने आत्मरक्षा की गई मुंडाली पुलिस के द्वारा, उसमें एक व्यक्ति घायल हुआ है जिसका नाम वसी उर्फ हीरो है। ये ग्राम जिसौरा थाना मुंडाली का रहने वाला है। इस पर 2 दर्जन के लगभग मुकदमे दर्ज हैं लूट इत्यादि के। ये गैंगस्टर में भी वांछित है। इस पर कई नॉन बेलेबल वारंट्स भी पेंडिंग है, 10 के लगभग। गैंगस्टर में वांछित है और लूट के मुकदमे में वांछित है। तो ये एक अच्छा कार्य हुआ है थाना मुंडाली।
अच्छा सर, ये जो घायल बदमाश है इसके कब्जे से क्या क्या चीजें बरामद हुई?
इसके पास से एक 315 बोर का तमंचा प्राप्त हुआ है, कुछ कारतूस प्राप्त हुए हैं जिसमें कुछ जिंदा है और कुछ यूज कारतूस हैं और एक पैशन प्रो मोटरसाइकिल प्राप्त हुई है।